हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ ईशा। isha ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, फिर से हाजिर हूँ मैं एक new recipe के साथ, बहुत ही हेल्दी और मज़ेदार। सो वीडियो को स्किप करे बिना एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए फ्रेंड्स। और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर कर दीजिएगा। सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी जो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, ये हमने ढाई सौ ग्राम आटा ले रखा है मडवे का और इसका हलवा बनाने जा रहे हैं। फ्रेंड्स, हम इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से इसका बैटर बना लेंगे। फ्रेंड्स, एक साथ ही पानी नहीं डालना है। अगर एक साथ ही पानी डाल लोगे तो इसके लम्स बन जाएंगे। सो इसलिए एक साथ पानी नहीं डालना है फ्रेंड्स। ये देखिए, जैसे मैं कर रही हूँ थोड़ा-थोड़ा करके पानी, आप भी ऐसे डालिएगा और ऐसे ही बनाइएगा फ्रेंड्स। ये देखिए, और इसका बहुत ही अच्छा घोल बन के रेडी हो जाता है। ये देखिए, बहुत लोग सोच रहे होंगे ये ऐसा क्या बना रही है। सो वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार है ये और ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं है। मैंने जितना ही अपने पास था उतने में ही हलवा तैयार कर लिया और बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हो गया था। सो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए, ये एक अच्छा सा बैटर तैयार हो गया। इसमें हम, हम चीनी डाल रहे हैं फ्रेंड्स, चार पाँच चम्मच चीनी डाल रखा है फ्रेंड्स। ये देखिए, इसको हम अच्छे से घोल लेंगे। अलग से चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है, आटे को घोलो और उसी में ही चीनी डाल लो। ये देखिए, इस तरह से घोल तैयार करना है। थोड़ा सा हमने चीनी और ऐड कर लिया, शायद कम हो सकता है। ये देखिए, हमारा बैटर बनके तैयार हो गया। हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ा ली है फ्रेंड्स, गैस को ऑन कर लिया है। अब इसमें हम घी डालेंगे, तीन चार चम्मच हम घी डाल लेंगे और घी में ही बनाना है। और घी में बहुत ही अच्छा बनके बनता है और इसकी खुशबू है, क्या कहें। ये देखिए, घी भी गर्म हो चुका है। हम इसमें बैटर डाल लेंगे जो बना रखा था ना बैटर। ये देखिए, इस तरह से सारा बैटर डाल लिया है हमने। ये देखिए, अब इसको हम एक पलटे से अच्छे से चला लेंगे। अभी आपको लग रहा होगा ऑयल ज़्यादा हो गया, पर ऐसा नहीं है दोस्तों। ये देखिए कितना ऑब्जॉर्ब कर लिया इसने। ये ऑयल को बहुत जल्दी ऑब्जॉर्ब कर लेता है। और देखिए ये फ्रेंड्स बर्तनों में भी चिपक रहा है। जैसे जैसे ये पकेगा ना, ये बर्तन को छोड़ने लग जाएगा। ये देखिए, इस तरह से। अब हमें इसको हम बाटी कहते हैं, इसको हम अच्छे से घोट घोट के इसको पका लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही हेल्दी होता है। हमारे यहाँ डिलीवरी के बाद ऐसा हलवा खिलाया जाता है फ्रेंड्स। ये देखिए, ये दादी अम्मा लोग ना ऐसे ही हलवा बनाने को कहते हैं और ऐसे ही हलवा बना के खिलाते भी हैं। ये देखिए
फ्रेंड्स, इसको अच्छे से घोट घोट के पका रहे हैं। इसको पकने में कम से कम 10 से 15 मिनट का समय लगता है। ये देखिए, थोड़ी देर हम ऐसे ही छोड़ भी देंगे पकने के लिए। ये देखिए, ये अब फ्रेंड्स पक चुका है। ये देखिए कढ़ाई को छोड़ने लग गया है। ये देखिए, अब इसको हम और घोट घोट के पका लेंगे थोड़ी देर। ये देखिए फ्रेंड्स, गांव में तो कुछ भी काम ऐसा कुछ हो तो हलवा, इसी का हलवा बनाते हैं और खिलाते, कहते हैं कि बॉडी की अच्छी सिकाई हो जाती है। सो गर्म तो मानते ही इसका, ये मडुआ तो बहुत अच्छा मानते हैं, वैसे भी गैस वैस नहीं होता इससे। ये देखिए हमारा हलवा बन के तैयार हो गया फ्रेंड्स। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार हलवा। मैंने इसमें कोई ड्राई फ्रूट भी ऐड नहीं करा है। आप सोच रहे होंगे ड्राई फ्रूट क्यों नहीं ऐड करा, मेरे यहाँ था नहीं तो मैंने ऐड नहीं करा। अगर आपके पास है तो आप ऐड कर सकते हैं और इसको सजा सकते हैं अच्छे से। बिना ड्राई फ्रूट का ही मेरा हलवा बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बन के तैयार हो गया।
फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।